जुलाई माह के अंतिम 3 दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 29, 30 और 31 जुलाई के तुला राशि फल के बारे में। ये जो 3 दिन हैं, इन 3 दिनों में जो ग्रहों की स्थिति होगी, जो योग बनेंगे और जो नक्षत्र होगा, उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलने वाली है। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। अब इन 3 दिनों के अगर तिथि नक्षत्र की मैं बात करूं तो देखिए, ये जो 29 जुलाई का दिन है, ये सोमवार का दिन है, जो कि सावन का दूसरा सोमवार है, जो भगवान शिव की कृपा पाने के लिए बड़ा ही शुभ माना जाता है और कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि भी रहेगी। इस दिन भरणी नक्षत्र सुबह 11 बजे तक, उसके बाद कृतिका नक्षत्र है। गण नाम का योग बनेगा। चंद्रमा शाम तक मेष राशि में, उसके बाद वृषभ राशि में आ जाएंगे तो गज केसरी योग भी बन जाएगा, क्योंकि वृषभ राशि में गुरु बृहस्पति मौजूद हैं और गुरु के साथ चंद्र की युति जब भी होगी तो गज केसरी राजयोग बनेगा। सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में है और इस दिन के जो राहुकाल का समय है, ये वो समय है जिस समय में आपको किसी भी नए कार्य की शुरुआत, कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। वो होगा सुबह 7:23 से 9:04 तक। अब 30 जुलाई, ये मंगलवार का दिन है और सावन माह का जो मंगलवार है उस दिन मंगला गौरी व्रत किया जाता है, तो ये उस वजह से विशेष है। कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि शाम तक, उसके बाद एकादशी तिथि लगेगी और रोहिणी नक्षत्र रहेगा। वृद्धि नाम का योग है। चंद्रमा वृषभ राशि में गुरु के साथ विराजमान, सूर्य कर्क राशि में पुष्य नक्षत्र में और साथ में बन गया है यहाँ सर्वार्थ सिद्धि योग। राहुकाल का समय शाम को 3:50 से 5:32 तक। अभी 31 जुलाई जो इस महीने का अंतिम दिन है और बुधवार का दिन, कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि जो कि रोहिणी नक्षत्र में आई है और मृगशिरा नक्षत्र में। ध्रुव नाम का योग बना है। चंद्रमा वृषभ राशि में रहेंगे और सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन भी पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा और राहुकाल का समय होगा दोपहर 12:27 से 2:09 तक। अब देखिए, ये जो 3 दिन है, चंद्रमा को अगर आप देखें तो चंद्रमा गुरु के साथ विराजमान है शुक्र की राशि वृषभ राशि में। आपकी राशि के स्वामी भी शुक्रदेव ही होते हैं। दूसरा योग बड़े अच्छे बने हैं, सर्वार्थ सिद्धि योग 2 दिन लगातार बना है और गजकेसरी योग जो गज की ताकत रखने वाला योग है, उसका प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। तो योगों के हिसाब से देखें तो बड़े अच्छे दिन हो जाते हैं और ग्रहों की स्थिति भी अच्छी चल रही है। और चंद्रमा को देखें तो चंद्रमा तो अच्छा योग बना ही रहे हैं। अब ये 3 दिन किस तरह से आपके लिए यहाँ आपको प्रभाव करने वाले होंगे।
तो देखिए, सबसे पहली चीज, अगर आपके हेल्थ की मैं बात करूं तो थोड़ा सा हेल्थ की तरफ आपको ध्यान देने की जरूर आवश्यकता होगी। हेल्थ इशू हो सकते हैं, हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। बाकी जो 29 जुलाई का दिन है, ये दिन आपके लिए जो 29 जुलाई का दिन है, इस दिन जो चीजें हैं वो ठीक ठाक तो काम करने वाली हैं और साथ ही ये आप अपने कार्यक्षेत्र के लिए बड़े ज्यादा अग्रसर होंगे, बड़े गतिशील होंगे। काम को आराम से भी करेंगे, शांति से भी करेंगे, उसमें आपको खुशी भी मिलेगी। करियर के लिहाज से देखें तो ये दिन आपके लिए काफी संतुष्टिदायक दिन रहेगा। और साथ में आप, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको कोई निर्णय ले रहे हैं और आप आवेग में आ गए हैं, तो थोड़ी देर रुकें, थोड़ा सा विचार करें और तब आपको आगे के ध्यान देना है। अगर आपका विवाह भी हुआ है तो मैं कहूंगी आपके विवाह के बाद आपका करियर बड़ा ही अच्छा चमकने वाला है। अपने भविष्य को लेकर काफी ज्यादा आशावादी रहेंगे, दिन बड़ा अच्छा बना रहेगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप तत्पर रहेंगे। इस दिन आप नीला रंग पहने तो बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी सावन का सोमवार भी है, दूसरा सोमवार है। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए भगवान शिव की आराधना करें, उनकी प्रिय वस्तुओं के साथ उनका अभिषेक करें और रुद्राष्टकम मंत्र का जाप आप कर सकते हैं, यानी एक स्तुति है, इस स्तुति का आप जाप कर सकते हैं। अब जो 30 जुलाई का दिन है, ये दिन कैसा है तो देखिए, सबसे अधिक जो फल इस दिन मिलने वाला है वो गजकेसरी राजयोग, सर्वार्थ सिद्धि योग, इनका देखने को मिलेगा। और यहाँ जो चंद्रमा की स्थिति रहेगी वो कहीं ना कहीं आपके लिए बदलावों का भाव लेकर आएगी। कुछ बदलाव आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है आपने कुछ प्लानिंग की हो रूटीन अपना बिताने के लिए कि क्या क्या आपको करना है, उसमें बदलाव करने की आवश्यकता पड़ जाए, तो ऐसी स्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि अष्टम भाव में चंद्रमा है, अष्टम भाव में ये गजकेसरी योग बना है। अष्टम भाव बदलावों का है, अचानक से होने वाली घटनाओं का है, तो अचानक से चीजों में आप बदलाव देख पाएंगे। हालांकि तनाव कम रहेगा, शांतिपूर्ण आपका वातावरण रहेगा। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए ठीक ठाक ये दिन रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में अगर देखा जाए तो धन संपत्ति के मामले में सही है दिन। हालांकि बिजनेस करने वाले लोगों को ज्यादा लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं, ज्यादा लाभ बिजनेस करने वाले लोगों को मिलेगा। और ये दिन जो है मंगलवार का दिन, मंगला गौरी व्रत है। विवाह में अगर कोई भी बाधा आ रही है, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, वैवाहिक जीवन को सुखी करना चाहते हैं, तो इस दिन व्रत करें और माँ पार्वती की आराधना करें। ये बहुत अच्छा दिन है अपने विवाह को संपन्न करने के लिए, प्रेम विवाह करने के लिए और अपने वैवाहिक जीवन को सुखद बनाने के लिए। तो इस दिन का आप प्रयोग कर सकते हैं, काफी अच्छा ही इस दिन आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। बाकी अपने लक्ष्य के प्रति आप पूरी तरह से फोकस्ड रहेंगे। अभी जो महीने का अंतिम दिन है 31 जुलाई का दिन, एक तो देखिए इस दिन गुरु जो है ना, जो रोहिणी नक्षत्र में चल रहे हैं, वो चतुर्थ चरण में प्रवेश करेंगे।
दूसरा इस दिन योग बहुत अच्छे बने हैं। और तीसरी बात कि इस दिन जो है, जो ये 31 जुलाई का दिन है, ये इस महीने का अंतिम दिन है और इस दिन योगों का प्रभाव आपके भाग्य में वृद्धि करने वाला साबित होगा। आप अपने इनकम में एक प्रवाह देख पाएंगे, आपके जीवन को में आप बेहतरीन चीजों का आनंद ले पाएंगे और साथ में कुछ बोनस कमीशन के रूप में पैसा हाथ में आपके जरूर आने वाला है, चाहे वो सैलरी के रूप में ही क्यों ना हो। व्यापारिक सौदे तेज होंगे, लाभदायक रहेंगे, महत्वपूर्ण लाभ होगा और अपने दोस्तों के साथ, अपने किसी प्रियजन के साथ मौज मस्ती सैर सपाटे में दिन बीतेगा। हालांकि ये आपके खर्चे को बढ़ाने वाला है, लेकिन खर्च के साथ आप खुशी का भी अनुभव करेंगे ही करेंगे। ये पल हर पैसे के आप लायक हैं और आप पैसे की प्राप्ति भी करेंगे। शेयर मार्केट में भी आप निवेश पर ध्यान देंगे। शेयर मार्केट में निवेश करने पर भी विचार करने के लिए ये बहुत अच्छा दिन है। देखिए, यहाँ जो चीजें हैं आपके पक्ष में दिखाई दे रही हैं, बहुत ही अच्छी चीजें हैं। इस दिन का आप आनंद उठा सकते हैं, हर पल का आनंद उठाएं। जो आपको पल आनंद देता है उसका आनंद उठाने से पीछे ना हटें, क्योंकि आप जो आज देख रहे हैं, जो बीत गया है उसका आप कुछ कर नहीं सकते। आगे आने वाले दिन को आप अपने लिए बना सकते हैं और अपने आज को आज आप संवार सकते हैं। तो चीजों को आप अच्छे से मैनेज करके अच्छे से आनंद उठाना शुरू करें। बहुत अच्छे दिन रहने वाले हैं और एकादशी का दिन भी है ये। एकादशी के दिन भगवान शिव और माँ लक्ष्मी, माँ भगवान विष्णु की आराधना करें। सावन की पहली एकादशी है कामिका एकादशी, कामनाओं को पूरा करने वाली ये एकादशी कही जाती है। और इस दिन एकादशी कथा पर जो है कथा जरूर पढ़ें इस दिन और नारायण के मंत्र का जप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। सारी चीजें आपके लिए अच्छी रहेंगी और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।